Friends, welcome to Student Pedia. Aligarh Muslim University entrance examination को लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है। काफ़ी लोग को यहाँ पर जानना है BLLB entrance examination कौन कंडक्ट कराने वाली है, क्या यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपके CUET के थ्रू होंगे या यहाँ पर आपके amu एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने वाली है, जो कि आपका पहले होता आया था। जैसे यहाँ पर आप एग्जामिनेशन देते हैं तो मल्टीपल सेंटर में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। यहाँ पर सीट क्या है, क्या चेंजेस देखने को मिल रही है, सब कुछ आपको बताऊँगा। साथ में जानेंगे यहाँ पर TENTATIVE DATE, यहाँ पर जो है डेट क्यों जानेंगे, क्योंकि इससे जो है एक आइडिया होता है कि फॉर्म कब आएगी आपकी। यहाँ पर जो है फॉर्म आ जाएगी तो आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, सारी बातें आपको बता देने वाला हूँ। सबसे पहले आप श्योर रहिए, यहाँ पर जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं होने वाला CUET के थ्रू। और जो है मैं बात कर रहा हूँ 2022 की, यहाँ पर सेशन 2022 में जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं लेने वाली BLLB के लिए CUET। बाद में हो सकता है यहाँ पर चेंजेस देखने को मिले, कुछ भी यहाँ पर जो है हो सकता है चेंजेस, तो यहाँ पर जो है कंफर्म कर लीजिएगा अगर आप 2023 में देख रहे हैं वीडियो को। तो यहाँ पर जो है CUET एग्जामिनेशन नहीं लेने वाली, तो amu आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएंगे। amu जो है अब यहाँ पर बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस बिल्कुल सेम होता है, सिलेबस चेंज नहीं होता। यहाँ पर नॉर्मली जो है सिलेबस चेंज नहीं होगा। ये प्रोस्पेक्टस आने के बाद पता चलता है कौन कौन से टॉपिक आपको कवर करनी है, पर देखा क्या है एक जो समझ लीजिए आप पैटर्न है कि चेंज नहीं होते, तो आप जो है ओल्ड ही वाला सिलेबस फॉलो कीजिए। यहाँ पर सिलेबस देखिए, आपको शुरू कर देना चाहिए कवर करना, क्योंकि कंपटीशन कहीं ना कहीं BLLB में देखा गया है हाई रहती है, ठीक है। As compare to other courses BLLB में आपका कंपटीशन हाई रहेगा, कट ऑफ हाई जाती है, तो आपको तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। बिल्कुल यहाँ पर सेम है सब कुछ, सीट्स भी सेम है, सेंटर्स भी सेम है, और जो है आपका पैटर्न भी सेम रहने वाला है। यहाँ पर कुछ भी चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं, तो आप जो है फॉलो कर लीजिए उसे और सिलेबस कोशिश करें जल्दी से जल्दी कवर करने की। बात करें अब TENTATIVE DATE की, यहाँ पर जो है आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन कब होंगे। देखिए ये ऑफिशियल डेट नहीं, TENTATIVE DATE है, या चेंज होने के चांसेस बिल्कुल है। फिर भी एक आपको आइडिया दे दे रहा हूँ। यहाँ पर जो है फॉर्म आपकी आ जाएंगी लास्ट वीक ऑफ अप्रैल में। लास्ट वीक ऑफ अप्रैल में जो है फॉर्म आने के बिल्कुल यहाँ पर चांस है। अगर नहीं आती तो नेक्स्ट मंथ जो है फर्स्ट वीक में जो है फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा, और इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं होगी, ऑलरेडी काफ़ी लेट है। अगर सेशन की बात करें तो सेशन आपका जो है सही टाइम पे स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ पर लेट आपको देखने को नहीं मिलेगी, और सेशन आपके अगस्त टाइम से जो है अगस्त में जाकर अच्छे से क्लासेस वगैरह स्टार्ट हो जाएंगी। और जो है क्लासेस आपकी होंगी ऑफलाइन, याद रखें, क्योंकि ऑनलाइन अब बंद हो गया है। और जो है पहले जो है मैं क्यों ये बात को हाईलाइट कर रहा हूँ कि ऑनलाइन या ऑफलाइन होगी, क्योंकि जितने भी आपके पहले पेज थे, बैच थे, सबके जो है ऑनलाइन यहाँ पर क्लासेस चल रहे हैं, इसलिए जो है मैंने ये हाईलाइट करा कि ऑनलाइन आपकी क्लासेस होंगी और क्लासेस जो है अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगी, उससे पहले सब कुछ आपका हो जाएगा और एडमिशन वगैरह जुलाई तक में जो है आपके कंडक्ट करा लिए जाएंगे। तो एक जो है आपको TENTATIVE DATE का अंदाज़ा यहाँ पर हो जाना चाहिए कि कब आपके एग्जामिनेशन होंगे। यहाँ पर एग्जामिनेशन जो है डेट चेंज होते हैं, पर आप एडमिशन का श्योर रहिए, जुलाई अगस्त में आपका एडमिशन हो जाएंगे और क्लासेस भी शुरू हो जाएंगी। तो होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck. कुछ कन्फ्यूजन हो तो बिल्कुल पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा अपडेट करने की।